Electrical hit channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज हम नो वाट का led bulb capacitor से चला के बताएँगे। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। और दोस्तों, हमारे पास 2.5 यूएफ का capacitor है हैवल्स कंपनी का। और दूसरा जो capacitor है, वो हमारे पास हैवल्स कंपनी का 45 यूएफ का capacitor है। और ये हमारा capacitor है दोस्तों 50 एमएफडी का टिप कोन का capacitor है। ये दोस्तों 100 एमएफडी का capacitor है। और ये 100 120 एमएफडी का capacitor है। ये भी 100 120 एमएफडी का capacitor है, स्टार्टिंग capacitor है दोस्तों। ये दो capacitor जो हैं वो स्टार्टिंग capacitor हैं। तो अब हम इसको चार्ज करेंगे और चेक करेंगे कि क्या हमारा capacitor जो है, हमारा जो led bulb है, वो कौन से capacitor से कितना बैकअप देता है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये Experiment अच्छा लगेगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी हम सभी capacitor को एक साइड पे कर देते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम 2.5 यूएफ का capacitor लेते हैं, जो कि हैवल्स कंपनी का है। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों, इस capacitor को पहले हम चार्ज कर लेते हैं। अब दोस्तों, जो इसके दोनों पॉइंट है वहाँ पे हम लगाते हैं वायर को, तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। एक बार फिर से दोस्तों चार्ज करते हैं और फिर से लगाते हैं। दोस्तों, नॉर्मल सा ब्लिंक हुआ और इससे बिल्कुल भी नहीं चला। 2.5 यूएफ का capacitor है, उसके साथ नॉर्मल सा ब्लिंक किया है, तो इसके साथ बिल्कुल भी नहीं चला हमारा led bulb, जो कि लुमिनस कंपनी का है। तो अब हम दोस्तों थोड़े बड़ा capacitor के साथ देखते हैं। दोस्तों, अब हमारे पास हैवल्स कंपनी का 45 यूएफ का capacitor है। इसको हम लगा के चेक करते हैं, चार्ज करते हैं दोस्तों पहले। और अब जो हमारा led bulb है उसके दो पॉइंट के ऊपर लगाते हैं।
ये देखिए दोस्तों, हमारा bulb चल के बंद हो गया है। तो इसको डिस्चार्ज कर लेते हैं। अब दोस्तों और थोड़ा सा बड़ा capacitor लेते हैं। ये पचास यू एफ का capacitor है, लेकिन पाँच यू एफ का ही फ़र्क है, तो इसको हम रहने देते हैं। इसे बड़ा capacitor लेते हैं दोस्तों, जो कि हमारे पास सौ यू एफ का capacitor है, सिविकॉन कंपनी का सौ एम एफ डी का capacitor है। और इसके साथ हम चेक करके देखते हैं कि शायद हमारा bulb काफ़ी टाइम तक चले। तो इसको हम चार्ज कर लेते हैं। तो दोस्तों अब हम इसको जो हमारा led bulb है उसके जो दो पॉइंट हैं वहाँ पे लगा के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसने थोड़ा सा टाइम ज़्यादा दिया है, लेकिन ये सौ यू एफ का capacitor है और इसको भी हम डिस्चार्ज कर देते हैं। दोस्तों जो रनिंग capacitor है हमारे, उनके साथ थोड़ा लंबा तो नहीं चला, लेकिन अब हम हमारे पास जो स्टार्टिंग capacitor है सौ एक सौ बीस एम एफ डी का, दो सौ तीस, दो सौ पचहत्तर वोल्ट का, तो इसको हम अभी चार्ज करते हैं और इसके साथ bulb को लगा के चेक करेंगे। दोस्तों रनिंग capacitor की बजाय स्टार्टिंग capacitor जो है हमारा, उससे हमारा led bulb थोड़ी ज़्यादा देर तक तो चल रहा है। कुल मिला के देखा जाए तो जो छोटे capacitor हैं उनके साथ बैकअप थोड़ा कम है और जितना बड़ा capacitor है उतना थोड़ा बैकअप ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों इतना बैकअप भी नहीं है कोई इससे हम काम ले सकें। ये Experiment आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।